Hello everyone, welcome back to my channel Indian food Ayodhya. जय माता दी फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ थोड़े से साबूदाना और आलू से बहुत ही टेस्टी कुरकुरे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है और इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है और आप इसे एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए, जब भी चाय के साथ आपका कुछ खाने का मन हो तो आप इसे तुरंत फ्राई करके खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें साबूदाना ले लेना है और इसे हमने रात भर पानी में भिगो दिया था। और इस तरीके से मसल कर देखिएगा, बीच में बिल्कुल भी गुठलियाँ ना हो, अच्छी तरीके से मैश हो रहा है तो इसे बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होगा। तो जिस कटोरी से हमने एक कटोरी लिया है साबूदाना, उसी से हम ढाई कटोरी ले लेंगे पानी, जिससे कि साबूदाना बहुत अच्छी तरीके से पक जाए। जितनी अच्छी तरीके से पकेगा उतना ही अच्छा ये कुरकुरे बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए, हमने ढाई कटोरी पानी ले लिया है। अब इसे तेज़ आंच पर पकाएंगे। तो लगातार तेज़ आंच पर हम एक उबाल आने देंगे अच्छे से और कलछी से हल्के हल्के हाथों से मैश करते रहेंगे। ये देखिए, तो ये इतना पक चुका है। अब हमें क्या करना है, अब इसमें हमें डाल देना है आलू। तो इसके लिए हम आलू को पहले से ही उबाल के रख लिए हैं, सिर्फ दो आलू इस्तेमाल करना है। तो इतने जितना हमने लिया है साबूदाना, उस हिसाब से दो आलू इसमें बहुत अच्छी तरीके से इसमें आ जाएगा। तो इसे हमें कद्दूकस कर लेना है। तो ये देखिए, जो पतला वाला छेद है कद्दूकस का, उसी से हम इसे कद्दूकस कर रहे हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये पतला पतला सा हो जा रहा है, जिससे कि आसानी से साबूदाने में मिक्स हो सके। ये देखिए, दोनों आलू हमने इस तरीके से कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें हमें मिक्स कर देना है। तो साबूदाना अच्छी तरीके से गल गया है। अब इसमें हम आलू डालकर इसे भी मिक्स कर देंगे और लगातार चलाते रहेंगे। तो अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है, पहले अच्छी तरीके से पका लेंगे। तो लास्ट में नमक डालेंगे, जिससे कि नमक कम या ज़्यादा नहीं होगा, बिल्कुल परफेक्ट नमक इसमें आएगा। ये देखिए, तो इतना हमने इसे पका लिया है, बिल्कुल इस तरीके से आप देख सकते हैं इसे पका लेना है। तो उबली हुई आलू हमने लिया है, तो इसलिए इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहेंगी। तो ये देखिए, आधा चम्मच से भी कम नमक डालेंगे इसमें, क्योंकि जब ये सूख जाएगा तो नमक ज़्यादा हो जाता है, तो इसीलिए नमक थोड़ा कम ही डालेंगे इसमें। और नमक डालकर मिक्स करके इसे छोड़ देंगे, थोड़ा सा और ठंडा हो जाए तब हम इसे बनाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए, अब ये ठंडा हो रहा है। अब चलिए क्या कर लेते हैं, एक पॉलीथीन हमने ले लिया है तो नमक की पैकेट हमने लिया है, आप चाहें तो दूध वाला या फिर कोई भी पॉलीथीन ले सकते हैं। तो इस तरीके से बहुत जल्दी बन जाता है। तो एक ग्लास में इसे रखकर हम आधा बैटर एक साथ इसमें डाल देंगे, जिससे कि दो बार में ही पूरा ये बन जाएगा। बार बार हमें इसमें भरना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये बड़ी सी पॉलीथीन है। अब एक किनारे हम ले आएँगे और साइड में हल्का सा कट लगा देंगे, जितना भी मोटा या पतला आपको बनाना हो। तो छोटा सा हमने कट लगा दिया है और एक पॉलीथीन के ऊपर हमने थोड़ा सा तेल भी लगा लिया है पहले से ही। ये देखिए, और एक ढक्कन के ऊपर हमने पॉलीथीन रखा है, जिससे कि हम छत पर ले जाकर पॉलीथीन को अलग कर देंगे और आसानी से ये उठाते हुए भी बनेगा। तो हमें धूप में बैठना भी नहीं है, हम आंगन में ही इसे इस तरीके से बनाकर छत पर ले जाकर रख सकते हैं बड़ी आसानी से। ये देखिए कितनी जल्दी जल्दी से बन रहा है। अब इसी तरीके से फटाफट से हम बना लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा लंबी लंबी लाइन बना सकते हैं, तो हम छोटे छोटे से ही इसे बना रहे हैं। और कितनी जल्दी बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और खाने में उतना ही टेस्टी लगता है। तो हम ले जाकर ये देखिए छत पर हमने इसे रख दिया है। अब ये पूरा दिन सूखेगा, शाम को हम इसे लेकर आएंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं जब अच्छी तरीके से सूख जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से ये सूख गया है, ये इस तरीके से हो गया है। और अब इसे आप रख सकते हैं बड़े आराम से, ये ख़राब नहीं होगा, एक साल तक आप इसे रख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से सूखा होना चाहिए। अब तेल हम गरम करेंगे, तेल बहुत अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए। तो जितनी अच्छी तरीके से तेल गरम करेंगे उतनी जल्दी ये तेल में डालते हुए ही पक जाएगा और तेल भी ज़्यादा नहीं सोखेगा। अब फटाफट से हम तेल से निकाल लेंगे, बहुत जल्दी पक जाता है। तो इसमें हमने जो आलू का इस्तेमाल किया है, आलू और साबूदाना का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो थोड़े से साबूदाना और आलू से आप बहुत ही टेस्टी इस तरीके से कुरकुरे अपने घर पे बना सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा फूल रहा है और कितना अच्छा कलर इसमें आ रहा है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप इसे ज़रूर बनाइएगा, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो मार्केट से जो छोटे से पैकेट में आता है उसे ख़रीदने के बजाय आप इस तरीके से ढेर सारा बनाकर अपने घर पे रख सकते हैं और बच्चों को जब भी जिद करें इस तरीके से फ्राई करके आप दे सकते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है और इतना हल्का होता है कि जिसके पास दांत नहीं है वो भी खा सकता है इसे बड़ी ही आसानी से। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. जय माता दी।